दोस्तो आज हम आपको एक ऐसा देश की सैर करवाएंगे जहाँ पर साथ सो से भी ज्यादा नदिया बहती है एक ऐसा देश जहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा बीच मौझूद है एक ऐसा देश जहाँ प्रोस्टीशन को आनुने मानने तपराप्त है और इतना ही नहीं ये एक ऐसा देश जहाँ के लोग मुस्कुराने को गलत मानते हैं क्या इन बातों से आपको अंदाजा लग पाया है कि हम किस देश की बात कर रहे हैं चलिए आपको एक हिंट और दे देते हैं ये देश पूरी दुनिया में रॉयल बंगाल टाइगर्स के लिए भी विख्यात है अब चायद आपको अंदाजा लग गया होगा जी हाँ दोस्तों आज हम बात करेंगे हमारे पडोसी देश बांगलादेश के बारे में ये देश अपने खुपसूरती महिलाओं, हरियाली, घने जंगल और हसीन वादियों के लिए प्रसिद्ध है अगर दोस्तों आप भी बांगलादेश को एक महान देश मानते हैं तो नीचे लाइक बटन जरूर दबाईए चलिए अब हम बांगलादेश के सफर के शिरवात करते हैं दोस्तों बांगलादेश का असली नाम पीपल्स रिपब्लिक आफ बांगलादेश है सोलह करोड की आबादी वाला ये देश विश्व में जनसंख्या के लिहाज से आठवा सबसे बड़ा देश है बांगलादेश का कुलिक शित्रफल एक लाख 47,570 स्क्वेर किलोमीटर हैं और यहां की डेंसिटी 1265 किलोमीटर ये बात तो आप सभी जानते ही हैं कि सन 1947 में हमारे देश की आजादी से पहले बांगलादेश भी भारत का ही हिस्सा हुआ करता था लेकिन मुस्लिम जो न संख्या अधिक होने के कारण इसे पाकिस्तान में शामिल कर दिया गया और इस देश को इस्ट पाकिस्तान नाम दे दिया गया इसके बाद 1971 में भारत की मदद से बांगलादेश को आजादी मिल पाई और ये एक स्वतंत्र देश बन पाया बांगलादेश को पाकिस्तान से आजाद कराने के लिए इस देश के लोगों को काफी संखर्ष भी करना पड़ा अब आप सोच रही होंगे कि आखिर इस देश का नाम बांगलादेश ही क्यों रखा गया इतना ही नहीं बांगलादेश के लोगों का रहन सहन खान पान काफी हद तक भारत के पश्चम बंगाल से मेल खाता है दोस्त बांगलादेश उन चुनिंदा देशों में से एक है जहां आधी से ज्यादा आबादी रूरल एरियाज में रहती है बांगलादेश की कुल 49 फीसिती आबादी शहरी आलाके में रहती है वहीं अन्य 61 फीसिती आबादी गाओं के आलाके में रहती है बांगलादेश में कुल 67% पीजदी लैंड पर क्रिशी और खेती बाड़ी की जाती है और इसलिए यहां आधी सी ज्यादा आबादी क्रिशी के जरिये ही अपना जीवन यापन करती है यानि कि कुछ बड़ी शहरों को छोड़ दिया जाए तो लगभग पूरा बांगलादेश में हर जगह क्रिशी ही की जाती है चावल उतपादन के मामले में बांगलादेश विश्वा में चाओथे नमबर बराता है विश्वा के कुल तीन प्रतिशत चाए बांगलादेश में प्रोड्यूस की जाती है और इस कारोबार से यहां पचास लाग से भी अधिक लोग जुड़े हुए है दोस्तों बांगलादेश को कंट्री ओफ रिवर्स के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इस देश में छोटी बड़ी मिलाकर कुल 700 से भी ज्यादा नदिया भेंती है एश्वा के तीन सबसे बड़ी नदिया गंगा, मेगना और ब्रह्मपुत्र तीनों ही इसे छोटे से देश से होकर गुजरती है नदिया देश के लोगों के लिए एक वरदान है तो इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी है बांगलादेश को हर साल बड़े पैमाने पर बाढ़ का सामना करना पड़ता है और इसलिए बरसाद के मौसम में दो से तीन महीने तक ये पूरा देश बाढ़ के पानी से डूबा रहता है बाढ़ के कारण बांगलादेश को हर साल करोडो रुपयों का आर्थिक नुकसान भी होता है लेकिन एक अच्छी बात ये है कि इस बाढ़ की कारण बांगलादेश में एजुकेशन सिस्टम प्रभावित नहीं होता पिछले कुछ वर्शों के दौरान यहां पर बोट स्कूल का सिस्टम सरकार द्वारा स्थापित किया गया है और इस सिस्टम को काम्याबी भी मिल रही है ऐसे में बाढ़ आने पर भी यहां बच्चों के बढ़ाई पर कोई खासा असर नहीं पड़ता दोस्तों बांगलादेश में लोगों को अखबार पढ़ने का भी बहुत शौक है और आज भी कुछ हिस्सों में रुपे पैसों को टका ही कहा जाता है इसी से प्रेरित होकर बांगलादेश ने अपनी करंसी का नाम टका भी रखा हुआ है बांगलादेश का राष्ट्रगान हमार सोनार बांगला और भारत का राश्ट्रगान जन गण मन दोनों एक ही विक्ती बंगाल की महान साहितिकार और कवी रविंदरनाथ टैगोर ने लिखा अब हम आपको बंगलादेश के ही कुछ लोगों की अजीब बातों से रूबरो कराते हैं हमारे देश में उल्टे हाथ से पूझा करना या अन्य कोई काम करना अशुब माना जाता है लेकिन बंगलादेश में तो उल्टे हाथ से हैंट्शेक करने को भी अशुब माना जाता है इसके लावा उल्टे हाथ से खाना या अन्य कोई काम भी यहाँ पर लोग उल्टे हाथ से नहीं करते ऐसे में लेफटी लोग इस देश में कैसे काम करते होंगे ये बात तो सोचने वाली है बांगलादेश शायद इस दुनिया का एक मातर ऐसा देश है जहाँ पर लोग मुस्कुराने को भी अच्छा नहीं समझते जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल ठीक सुना बांगलादेश में किसी को देखकर मुस्कुराना या स्माइल पास करना लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं मुस्कुराने को यहाँ पर बचपना और ना समझे के निशानी समझा जाता है और इसलिए वहाँ पर आपको बहुत सी लोग एंग्री मैन के लुक में दिखाई देते है दोस्तों बांगलादेश की विकाश में यहाँ मौझूद ब्रष्टाचार एक बड़ा बैरियर सामने आता है यहाँ नीचे से लेकर उपर तक सभी लोग बेहत ब्रष्ट है को मिल रही है बांगलादेश विश्व के उन देशों के सूची में शामिल है जहाँ पर प्रोस्टिटूशन याने की जिसमें फिरूशी को आनूनी मानने दा प्राप्त है बांगलादेश का नाम विश्व के सबसे बड़े रेड लाइट एरियाज में आता है आपको बता दे कि वैसे तो बांगलादेश का राष्ट्री खेल कबड़ी है लेकिन यहाँ भी भारतियों लोगों की तरह है प्रतेक नागरे के रग रग में क्रिकेट बसता है इस देश की लड़कियों की खुपसूरती भी एक अलग ही लेवल की होती है मोटी चमकदार आखे और सुन्दर सुन्दर गाल किसी को भी अपनी तरफ आकेशुद करने के लिए काफी है भारत बांगलादेश क्रिकेट की दावरान भी आप इस आराम से इस खुपसूरती का लुथ फूठा सकते हैं बांगलादेश के लोग अपने फिटनेस को लेकर काफी जाग रुख होते हैं और इस देश में आपको मोटे लोग बहुती कम देखने को मिलेंगे इस चोटे सी देश में सत्रह एपूर्ट्स मौझूद है हालांकि इस देश के ट्राफिक के कारण कहा जाता है कि आपको एपूर्ट जाने के लिए तैय समय से चार घंटे पहले घर से निकलना पड़ता है चलिए अब इस देश के प्रमुख ट्यूरिस्ट प्लेस और मुखे शेहरों की बात कर लेते हैं धाका को मस्जिदों के शेहर के नाम से भी जाना जाता है कहा जाता है कि यहाँ पर हर गली महले में मस्जिद ही बनी हुई है इसे शेहर में एक हजार से भी ज्यादा मस्जिद है इसलिए आप जहांबे जाएंगे आपको आसानी से मज़ित देखने को मिल जाएंगी हालांकि पिछले कुछ सालों से यहां की सरकार ढाका को एक आधुनिक और विकसित शहर बनाने के लिए काफी महनत भी कर रही है बांगलादेश में ही विश्व का सबसे बड़ा बीच भी मौजूद है जिसका नाम है बाजार बीच इस बीच के लंबाई 80 मिल यानी लगबख 135 किलो मीटर है इस बीच के किनारे यहां का सबसे बड़ा बाजार भी लगता है साथ ही यह बांगलादेश के लाइफ लाइफ लाइन भी कहा जाता है क्योंकि इस समुद्र के किनारे ही देश के सबसे बड़े बंदरगाह बने हुए है इसके लावा चिटागोंग भी एक बहुत खुबसूरत शहर है यहां के पहाड, जीले और सुहारा मौसम सैलानियों को बड़ी मातरा में आकरशित करता है इसे शहर को गेटवे आफ बांगलादेश भी कहा जाता है यदि आपको चाय के बड़े बड़े बागान देखने हैं तो सिलहेट नाम के शहर का आप रुख कर सकते हैं बांगलादेश का सबसे प्रसिद्ध चूरिस प्लेस है ये सुन्धर बन के जंगल यहां आपको बंगाल के टाइगर आसानी से घूमते हुए नजरा जाएंगे इसके अलावा यदि आपको संसेट और संडराइस का खुबसूरत नजरा देखना हो तो आप या शांदार सी फूट का लुथ उठाना हो तो आप यहां के कुवा काटा बीच की सैर कर सकते हैं तो दोस्तों ये थे हमारे पडोसी देश बंगलादेश के खुबसूरती की कहानी उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंदाई होगी चलिए अब हम आपसे विदा लेते हैं फिर मिलेंगे एक नए देश की रोचक जानकारी के साथ धन्यवाद